दोस्तों, क्या आप अपना जीवन यापन अकेले व्यतीत कर पाते हैं? क्या आप अपने भोजन का निर्माण स्वयं कर लेते हैं या अन्य दूसरे प्रकार की आवश्यकताओं की पूर्ति स्वयं के द्वारा आप कर लेते हैं? तो इसका जवाब होगा नहीं। भाई, जहाँ तक भोजन की बात है तो भोजन के लिए हम निर्भर करते हैं। तो क्या प्लांट्स अपने भोजन का निर्माण स्वयं कर लेते हैं? बिल्कुल, प्लांट्स अपने भोजन का निर्माण स्वयं कर लेते हैं क्योंकि उनमें क्लोरोफिल पाया जाता है। लेकिन इस भोजन बनाने के लिए बहुत सारी चीज़ों के लिए वह प्रत्यक्ष और अप्रत्यक्ष रूप से वायुमंडल में उपस्थित कारकों पर निर्भर करते हैं। जैसे सूर्य से वो सनलाइट प्राप्त करते हैं, वायुमंडल में गैसों से कार्बन डाइऑक्साइड प्राप्त करते हैं, वहीं पर भूमि से ये जल को प्राप्त करते हैं। तो कहने का मतलब ये है कि इस प्रकृति में कोई भी जीव स्वतंत्र रूप से जीवन यापन करने में सक्षम नहीं होता, अर्थात वह प्रत्यक्ष और अप्रत्यक्ष रूप से अपने पर्यावरण के साथ जुड़ा हुआ होता है। तो जीव और उसका पर्यावरण के बीच में जो संबंध स्थापित होता है, इसी संबंध का अध्ययन जीव विज्ञान की जिस शाखा में किया जाता है उसे पारिस्थितिकी या ecology कहते हैं। जीव व उसके पर्यावरण के पारस्परिक संबंधों का अध्ययन पारिस्थितिकी कहलाता है या ecology कहलाता है। ecology को हम एनवायरमेंटल बायोलॉजी भी कहते हैं। ecology जो शब्द है वह शब्द सबसे पहले रीटर नामक वैज्ञानिक के द्वारा अठारह सौ अड़सठ में दिया गया। उन्होंने ओइकोलॉजी शब्द के रूप में इसका इस्तेमाल किया था। अगर आप ecology को परिभाषिक रूप से देखें, उसकी परिभाषा देखें या उसका शब्द विच्छेदन करें, सबसे पहले हम शब्द विच्छेदन की बात करते हैं तो ecology शब्द ग्रीक भाषा के दो शब्दों से मिलकर बना है, ओइकोस और लोगोस। ओइकोस का मतलब होता है हैबिटेट या वासस्थान तथा लोगोस का मतलब होता है स्टडी। अर्थात जीव जिस वातावरण में रहते हैं, जिस वासस्थान में रहते हैं, उसका अध्ययन विज्ञान के जिस शाखा के अंतर्गत किया जाता है उस शाखा को ecology कहा जाता है। अगर हम देखें परिभाषिक दृष्टिकोण से देखें तो ecology का विस्तृत अध्ययन हिकल के द्वारा किया गया और उन्होंने इसकी पूर्ण व्याख्या की है। उन्होंने परिभाषा क्या दिया है भाई कि जीव विज्ञान की वह शाखा जिसके अंतर्गत जीवधारियों एवं उसके वातावरण के पारस्परिक संबंधों का अध्ययन किया जाता है पारिस्थितिकी कहलाती है। जीव विज्ञान की वह शाखा जिसके अंतर्गत जीवधारियों एवं उसके वातावरण के पारस्परिक संबंधों का अध्ययन किया जाता है पारिस्थितिकी कहलाती है। वहीं पर ओड़म ने उन्नीस सौ पैंसठ में इसकी परिभाषा कुछ इस प्रकार से दी है कि पारिस्थितिकी जीव विज्ञान की वह शाखा है जिसके अंतर्गत प्रकृति की संरचना एवं कार्यों का अध्ययन किया जाता है। प्रकृति की संरचना एवं कार्यों का अध्ययन पारिस्थितिकी या ecology कहलाता है। वहीं अलग अलग वैज्ञानिकों के द्वारा भी समय समय पर इसके लिए अलग अलग शब्दों का इस्तेमाल किया गया है। जैसे कि क्लीमेंट्स ने उन्नीस सौ सोलह में इसे साइंस ऑफ कम्युनिटी कहा। वहीं पर चा, चार्ल्स एल्टन के द्वारा उन्नीस सौ सत्ताईस में इसे साइंस ऑफ नेचुरल हिस्ट्री कहा गया। वहीं पर कार्ल मोबियस ने अठारह सौ सत्तर में इसके लिए बायोसिनोसिस शब्द का इस्तेमाल किया था। कार्ल मोबियस ने अठारह सौ सतहत्तर में बायोसिनोसिस शब्द का इस्तेमाल किया था। तो ecology मुख्य रूप से ecology को मुख्य रूप से दो भागों में बांटा जा सकता है। प्रथम है autoecology या स्वपारिस्थितिकी और दूसरी है synecology या सनपारिस्थितिकी। अब स्वपारिस्थितिकी क्या है? स्व मतलब स्वयं, स्वयं मतलब एक, अर्थात पारिस्थितिकी विज्ञान की वह शाखा जिसके अंतर्गत एक जाति या एक जीव का उसके पर्यावरण के साथ पारस्परिक संबंधों का अध्ययन किया जाता है, स्वपारिस्थितिकी कहलाती है। एक जीव या जाति का उसके पर्यावरण के साथ पारस्परिक संबंधों का अध्ययन ecology की जिस शाखा के अंतर्गत किया जाता है उसे स्वपारिस्थितिकी कहा जाता है। जबकि सनपारिस्थितिकी या synecology के अंतर्गत बहुत सी जाति या समुदाय का पर्यावरण के साथ पारस्परिक संबंधों का अध्ययन किया जाता है। अर्थात जब जीव जीव विज्ञान की वह शाखा या ecology या पारिस्थितिकी की वह शाखा जिसके अंतर्गत बहुत सी जाति या समुदाय का पर्यावरण के साथ पारस्परिक संबंधों का अध्ययन किया जाता है, सन पारिस्थितिकी या synecology कहलाता है। अब इसकी बहुत सारी शाखाएं हो सकती है, जैसे populationecology, populationecology या जनसंख्या विज्ञान। अब जनसंख्या किसे कहते हैं? किसी एक क्षेत्र विशेष में पाए जाने वाली एक ही जाति के समस्त सदस्यों की संख्या populationecology कहलाती है। अर्थात जनसंख्या का उसके पर्यावरण के साथ क्या पारस्परिक संबंध है, इसका अध्ययन populationecology कहलाता है। कम्युनिटी दूसरी है कम्युनिटी ecology. कम्युनिटी मतलब समुदाय। जब बहुत सी जातियां एक साथ जीवन यापन करना शुरू कर देती है तब हम इसे कम्युनिटी या समुदाय कहते हैं। तो समुदाय का उसके पर्यावरण के साथ पारस्परिक संबंधों का अध्ययन कम्युनिटी ecology कहलाती है। अब बायोम, बायोम क्या होता है भाई? जब बहुत सारी कम्युनिटी आपस में मिल जाती है तो बायोम का निर्माण करती है और बायोम का उसके पर्यावरण के साथ पारस्परिक संबंधों का अध्ययन बायोम ecology कहलाता है। अब इकोसिस्टम नेक्स्ट है इकोसिस्टम ecology या पारिस्थितिक तंत्र पारिस्थितिकी।
सबसे पहले आपको समझना पड़ेगा इकोसिस्टम क्या है। प्रकृति के किसी एक अंश या भाग में पाए जाने वाले जैविक तथा अजैविक अंशों का योग पारिस्थितिक तंत्र कहलाता है। प्रकृति के किसी एक अंश या भाग में पाए जाने वाले जैविक तथा अजैविक अंशों का योग पारिस्थितिक तंत्र कहलाता है। पारिस्थितिक तंत्र शब्द एजी टेंसले के द्वारा दिया गया है। तो किसी पारिस्थितिक तंत्र में किसका अध्ययन किया जाता है? जैविक तथा अजैविक घटकों का। अर्थात पारिस्थितिक तंत्र और पर्यावरण के पारस्परिक संबंधों का अध्ययन इकोसिस्टम ecology के अंतर्गत किया जाता है। हैबिटेट ecology, भाई जीव जहां निवास करता है वह उसका हैबिटेट कहलाता है। हैबिटेट अर्थात जीव का उसके वातावरण और उसके पारिस्थितिक, जीव का उसके वातावरण के साथ क्या संबंध है, अर्थात वो जिस वातावरण में जीव रहता है उसका उस पर जीव का क्या प्रभाव पड़ता है, इसका अध्ययन हैबिटेट ecology के अंतर्गत किया जाता है। इसकी बहुत सारी आ, दूसरी अन्य ब्रांचेज भी है, जैसे कि terrestrial ecology, fresh water ecology, marine ecology, estuarine ecology, desert ecology आदि। एस्चुराइन ecology, भाई एस्चुराइन क्या कहलाती है? जहां पर नदियां जाके समुद्र में मिलती है वह स्थान एस्चुराइन कहलाता है। वह स्थान ना तो पूर्णतः समुद्र के वातावरण से मेल खाता है और ना ही पूर्णतः नदी के वातावरण से मेल खाता है। वे जीव जो पहले उपस्थित थे और अब केवल जीवाश्म के रूप में बचे हुए हैं, उन जीवों का उस समय की वातावरणीय परिस्थितियों पर क्या प्रभाव पड़ा, क्या प्रभाव पड़ा, किन कारणों की वजह से वो जीवाश्म के रूप में परिरक्षित हुए, इन सब का अध्ययन पेलियो ecology के अंतर्गत किया जाता है। वहीं पर इको जियोग्राफी, इसके अलावा एक और ब्रांच है कंजर्वेशन ecology, प्रोडक्शन ecology, और एक और ब्रांच है साइटो ecology, और फिर एक और ब्रांच आ जाती है पॉल्यूशन ecology. अर्थात पर्यावरण का क्या प्रभाव, पर्यावरण के को कौन उत्पन्न करता है, उसका क्या प्रभाव जीवों पर पड़ता है, वातावरण पर पड़ता है, इसका अध्ययन पॉल्यूशन ecology के अंतर्गत किया जाता है। तो दोस्तों इस प्रकार आपने देखा कि पारिस्थितिकी क्या है और उसकी कौन कौन सी शाखाएं हैं। स्वपारिस्थितिकी और सन पारिस्थितिकी दोनों को समझा और दोनों में हम अंतर भी स्पष्ट कर सकते हैं। तो चलिए दोस्तों आज के लिए इतना ही, फिर मिलते हैं एक नए वीडियो के साथ, एक नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए नमस्कार।